नमस्कार, आज का वास्तु टिप। अगर घर का मेन गेट उत्तर दिशा में हो, अगर घर का मुख्य दरवाजा उत्तर दिशा में है तो जरूर करें ये काम, नहीं आएगी निगेटिविटी, सब जगह पॉजिटिविटी बनी रहेगी, सकारात्मक सकारात्मकता बढ़ी बनी रहेगी, वास्तु के अनुसार शुद्ध रहेगा। घर का मेन गेट जो होता है वो घर की पहचान होती है। हमारे घर में आने वाले परिचित अपरिचित लोग घर के मुख्य दरवाजे से ही आते हैं। यह सिर्फ अंदर आने की जगह ही नहीं बल्कि ऊर्जा का रास्ता भी होता है। वास्तुशास्त्र में भी मेन गेट के वास्तु को बहुत महत्व दिया गया है दिया गया है। हालांकि कई बार घर का मेन गेट बनवाते समय वास्तुशास्त्र का ध्यान नहीं रखा जाता है, जिसके चलते कुछ वास्तु दोष रह जाते हैं और अनचाही परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। ऐसे में ऐसे में हम सबसे पहले ये समझें कि अगर हमारे घर का दरवाजा उत्तर की तरफ है तो हमें ऐसा क्या करना चाहिए जिससे पॉजिटिविटी बढ़ी रहे। अगर हमारे घर का मेन गेट दक्षिण दिशा में बना हुआ है, देखिए पहले समझ लीजिए, अगर हमारे घर का मेन गेट दक्षिण मुखी है, दक्षिण दिशा में बना हुआ है और उसमें अगर कुछ वास्तु दोष है तो मैरून, येलो या वर्मिलियन रेड यानी ऑरेंज शेड वाले लाल रंग से पेंट गेट पर रंग करवाना चाहिए। मतलब अगर किसी कारण से बात नहीं बन पाई, किसी कारण से घर का जो मेन गेट है वो दक्षिण दिशा में बन गया, तो उससे वास्तु दोष को दूर करने के लिए बेस्ट तरीका यह है कि ऑरेंज शेड वाले लाल रंग से गेट पर रंग करवा दीजिए, पॉजिटिविटी में कन्वर्ट हो जाएगा। यदि घर का मेन गेट उत्तर दिशा में हो तो गेट पर सिक्स छह रॉड वाली मेटल विंड चाइम लगाएं। मेटल विंड चाइम वो दरवाजे पर लगती है, आवाज करती है ना, तो क्या करेंगे, छह रॉड वाली, कई बार उसमें मल्टीपल होते हैं, कितना होते हैं, सिक्स सिक्स रॉड वाली मेटल विंड चाइम लगाएं। विंड चाइम की आवाज से घर से निगेटिविटी दूर होती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर का मेन गेट हमेशा पूर्व या उत्तर दिशा में ही बनवाना चाहिए। हम्म वास्तुशास्त्र के अनुसार घर का मेन गेट या तो उत्तर दिशा में होगा और नहीं तो पूर्व दिशा में होना। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता रहता है। वास्तु के अनुसार घर के मेन गेट के ऊपर बंधनवार बंधन बांधना चाहिए, ये बेहद शुभ माना जाता है।
अपने यहाँ जितने भी फ़ंक्शन वगैरह होते हैं उसमें बंधनवार बांधने की प्रथा है। वास्तु के अनुसार घर के मेन गेट के ऊपर हमेशा बंधनवार बांधना चाहिए, ये बेहद शुभ माना जाता है। यदि हमारे घर के मेन गेट में कोई वास्तु दोष हो तो घर के आंगन में तुलसी का पेड़ लगा दीजिए। ऐसा करने से सारे वास्तु दोष दूर। छूमंतर, घर में चाहे कितने भी प्रकार के वास्तु दोष हों, अगर आंगन में तुलसी जी आपने लगा दिया और तुलसी जी अगर टिक गई, ठहर गई, कई जगहों पर इतनी ज़्यादा निगेटिविटी होती है कि तुलसी जी वहाँ पर सूख जाती हैं, मुरझा जाती हैं, उखड़ जाती हैं, उकट जाती हैं। घर के आंगन में तुलसी जी लगाना है। अगर तुलसी जी लहलहा गई, हरी भरी हो गई, घर के सारे वास्तु दोष दूर, घर की सारी निगेटिविटी दूर, घर में पॉजिटिव सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह शुरू। इसलिए जाने अनजाने में हमारे घर में वास्तु दोष है कि नहीं है, पंडित जी से मिलें, किसी वास्तु ज्ञान विद से मिलें, ये सब झंझट से दूर होकर के घर के आंगन में तुलसी जी लगा दीजिए। कुछ जगहों पे ऐसा हो सकता है कि घर में आंगन ही ना हो। शहरों में फ्लैट सिस्टम होता है तो घर में आंगन ही ना हो, कोई बात नहीं, घर में तुलसी जी लगाइए। घर में एक साफ सुथरे जगह पे तुलसी जी लगाइए, निगेटिविटी उससे दूर होगी, सकारात्मक बढ़ करके आएगी, जितने भी वास्तु दोष हैं वो छू मंतर दूर हो जाएंगे। ये रहा आज का वास्तु टिप। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में डालिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।